नमस्काम मैं हूँ प्रग्या बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 24 सितंबर दिन रवीवार्ट खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर राचे में सारवजनिक पड़िवहन के बहनों की लाइफ ट्रैकिंग सुरूँ परिच्छाओं में पास कराने का दावा करने वालों के खिलाफ यहां करे शिकायत नलकूप लगाने पर बिहार सरकार से 45 हजार रुपए ऐसे करे आविदर साइबर अपराधियों के मोबाइल का IMEI नंबर होगा बंद टीम इंडिया आज दूसरे वंडे में सिरीज अपने नाम करने उतरेगी मैदान में अब चले बरते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर वस्तार से ECIL ने अपरेंटिस के 484 पदों पर निकाली भरती Electronics Corporation of India Limited के दूसरे अपरेंटिस के 484 पदों के लिए भरती निकाली गई है ऐसे में वे अभ्यर थी जो इन पदों के लिए आवेदन करने के इच्छुक हैं वे आवेदन प्रक्रिया शुरू होने के बाद ECIL की अधिकारिक वेबसाइट www.ecil.co.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं बता दी कि आवेदन करने की शुरूआद 25 सितंबर से होने वाली है वहीं आवेदन करने की अंतिम तारिक 10 ओक्टूबर 2023 तकनर धारित की गई है इसके लिए अगर सैचनिक योगिता की बात करें तो मिद्वार को संबंधित साइबर अपरादियों के मोबाइल का IMEI नंबर होगा बंद राजे में बरते साइबर क्राइम को देखते वे पुलिस मुख्याले के नर्दीश पर आर्थी कप्राद दिकाई के द्वरा निस्नल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल के माध्यम से साइबर अपरादियों के मोबाइल नंबर सिम को और मोबाइल के IMEI नंबर को निस्क्रिय करने की कवायत शुरू कर दी गई है बता दे कि यह प्रक्रिया मैं 2023 से प्राड़म की गई है मालम हो कि अब तक कुल 6187 सिम को ब्लॉक करने का प्रस्ताव भेज दिया गया है बेजा गया है आर्थी कप्रा दिकाई पटना के डिया जी मानव जी सिंग धिलो के द्वरा दी गई जानकारी के नुस्तार अपरादियों के मोबाइल नंबर और IMEI नंबर को चिनित कर उन्हें निस्क्रिय करने का काम किया जा रहा बिहार पर रिटन में आज हम बात करेंगे पत्थर कटी के बाड़े में पत्थर कटी बिहार के गया जिले का एक छोटा सा गाउं है और यह सहर से करी 20 किलो मीटर की दूरी पर मौजूद है इस गाउं का मुख्या पेशा पत्थर को तरास कर खूपसूरत मूर्ती बनाना है प्रमपरागत रूप से यह काम गौर ब्राहमनों तक सिमित था जो इंदोर की रानी अहलिया बाई के निमंतरन पर राजिस्थान से यहां आए थे ऐसा कहा जाता है कि प्रस्थ विश्णूपद मंदर का निर्मान इनी गौर ब्राहमनों द्वारा की हुआ था इस जगह की खासियत लिया है कि यहां के स्थान ये कारीगर काले कठोड पत्थर पर नकाशी करते हैं जो कि अपने आप में हुनर पेस्गी का एक अनोखा नमुना है पत्थर कटी पत्थरों से बनी चीजों के लिए काफी प्रस्थ है यहां के कुशल काडीगर क्रिनाइट सफेद बलुआ पत्थर संगमरमर को विवन सरूप देने में माहिर हैं पत्थरों से घरेलु सामान जैसे थाली कटोड़ा इत्यादी बनाये जाते हैं अगर आप पत्थर से पनी चीजों के शौकीन है तो पत्थर कटी जरूर जाएं राचे में सारजनिक पड़िवहन के वाहनों की लाइफ ट्रैकिंग शुरू अब राचे में सारजनिक वाहन जैसे बस, कैब आदी को साबधान रहने की जरूरत है क्योंकि अब उनकी लाइफ ट्रैकिंग शुरू हो गई है दरसल सारजनिक वाहनों में वीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस लगाया गया है ताकि उनकी मॉनिटरिंग की जा सके वहीं इसके लिए विवाग के ओर से कमांड एंड कंट्रोल सेंटर भी बनाया गया है जहां सेंस सारजनिक वाहनों पर नजर रखी जाएगी आपके जानकारी के लिए बता दे कि विवाग के ओर से जारी रिपोर्ट से यह जानकारी निकल कर सामने आई है कि 21 सितंबर तक वार विवरन तयार किया गया है ताके इन सब विवाग के माली को चाला निर्गत किया जाए अब राची के माल भूग चिनिया और 32 का बढ़े का स्वात क्रिशी सचीव संजय कुमार अग्रवाल के द्वरा जानकारी देते वे बताया है कि राची के पढऴ्परागत के और साथ ही पौधार ओपन सामगडी का प्रोटोकॉल तयार करेंगे। पटना बक्तियारपूर रजॉली और पटना गयार डोभी का निर्मान इस दिन तक होगा पुड़ा। और वहां टोल टैक्स की वसूली हो रही है। वहीं बक्तियारपूर रजॉली में भागन विगहा के पास और पटना गया डोभी एनच में जहानाबाद और गया जिले में टोल प्लाजा का निर्मान किया जा रहा। जहां टैक्स की वसूली केंदरी मंतराले के अधिसूशना के बाद शुरू की जाएगी। BPSC सरसटवी परिक्षा के डॉक्यमेंट अप्लोड करने की विंडो खुली। जिन भी अभ्यर्थियों के दौरा जो सरसटवी मुख्य परिक्षा में भाग लिये थे लेकि उन्होंने निर्धार इतिति के अंदर दस्तावेज अप्लोड नहीं किया है वे आज यानि की 24 सितमबर तक दस्तावेज अप्लोड कर सकते हैं। अलाक इस बीच इस बात की ध्यान रखे कि डौक्यमेंट की साइज सौब के भी से अधिक नहीं होने चाहिए। जमुई में बर्नार नदी में धसा पुल बिहार में एक और पुल छतिग्रस्त हो गया है। पुल के दोनों और बैरिकोडिंग कर दी गई है वहीं अस्थानिये लोगों के द्वारा गलत तरीके से बालोखनन करवाने कारूप लगाये गया है। उनका कहना है कि इसी कारण पुल धोस्त हो गया है। बिहार लीची उतपादक संग को मिला राश्रुपती से सम्मान। देते वे बताया गया है कि उनके द्वारा जन्बारा प्रजातियों के लीची का सनक्षन किया गया है। उनमें गंडकी संपदा, गंडकी योग्यता, गंडकी, लालीमा, रोज, सेटेंड, स्वर्न रूपा, अडली, बेदाना, लिट, बेदाना, लोंगिया, त्रिकोलिया, मंदरांची, पुर्वी और लोगन प्रजाती शामिल है। इसके लावा उन्हें पैकिंग के छेतर में भी बहतर कारी करने के लिए भी सम्मान मिला है। अब घटा कर 30 दिन कर दिया गया है। के बीच अंतराष्ट्री कंवेंशन सेंटर का निर्मान किया जा रहा है। जिसके अंदर परेटक पहारों का मनुरम द्रिश्य और गंडक नदी की धारा को देख सकेंगे। तो वहीं दूसरी तरफ परेटकों को जंगल की हरी आली देखने को मिलेगी। बतादे कि संतराष्ट्री कंवेंशन सेंटर में चार अधीती भवन, एक डोमेटरी, एक पांसो सीट वाला मिटिंग हॉल, भोजनाले, 102 कमडों का सकती ग्री एवं पार्थ का निर्मान किया जा रहा। अगर इस अंतराष्ट्री कंवेंशन सेंटर के उधगाटन की बात करें तो भवन विवाग के सचीव कुमार रवी के द्वरा दी गई जानकारी के नुसार इसका उधगाटन बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार के द्वरा किया जा सकता है। नलकूप लगाने पर बिहार सरकार से 45,000 रुपए ऐसे करे आविदन। जिसके तहट किसान के पास सुने दसंवर चार शुने एकर की क्रिसी योग के भूमी होनी चाहिए और साथी किसानों को भू धारकता का प्रमान पत्र LPC देना होगा और इसके अलावा 70 मीटर तक की 4-6 इंच व्यास वाले नलकूप स्थापित करने होंगे। इस योजना से जोड़ी अधिक जानकारी एवं योजना का लाब लेने हैं तो ऑनलाइन स्थी टी पी कोलम्स्लैस्लैस्लैस हौटीकल्चर.विहार.जियोवी.ट इन पर विजट कर सकते हैं। विहार के कई जिलो में बारिश के आसार। इन इलाकों में यलो अलर्ट जारी किया गया है तो वही कसन गंच रढ़िया और सुपॉल जिलो में एक या दो अस्थानों में अती भारी बारिश की संभावना जिताई गई है। प्रदेश में बारिश होनी की संभावना ना के बढ़ा है। परिशाओं में पास कराने का दावा करने वालों के खिलाफ यहां करे शिकायत। बीपियसी सिपाही भरती सक्षक बहाली स्टी एटी जैसे परिशाओं में पास कराने का दावा करने वाले कई ठक गिरों सक्रिये हैं जो अभियर्थियों को फोन कर उनसे पैसे के डिमांड कर परिशाओं में पास कराने का दावा करते हैं। एसे में अभियर्थी इस तरह के जाशंसे में ना आए और अगर आपको भी इस तरह का कोई कॉल आता है, तुरंत इसकी शिकायत करें, बता दे कि शिकायत करने के लिए तुरंत नस्दी की थाना, साइबर थाना या एक नौ तीन शुने पर कॉल कर सकते हैं, इसके रावा शिक के दौरा दी गई जानकारी के नुसार 30 सितंबर से 1 औक्टूबर तक चीन के टाइपे में आयूजित होने वाले एशियन अंडर 18 रगभी फुटबॉल चैंपियंशिप के रिए भारतिय टीम में बिहार के सुपॉल जिले के निर्मली बाजार की रहने वाली अंसु कुमारी क अबी उनके अच्छे प्रदर्शन को देखते वे चैन किया गया है बतादे के अंसु कुमारी पिछले एक माह से रगभी इंडिया द्वारा ओडिशा में आयूजित नेशनल कैंप में अभ्यास कर रही है वह अंसु का भारतिय टीम में चैन होने पर उसके पड़िवार सहि के द्वारा खुशी व्यक्त करते वे पूरी उम्मी जिताई गई है कि वह मेडल जीत कर देश सहित अपने राजे और जिले का नाम रोशन करने का काम करेंगी पटना हावडा वंदे भारत एक्सप्रस का इस दन से नियमित परिचालन होगा शड़ू हफते में 6 दिन चलेगी ऐसे में गारी संख्या 22348 पटना हावडा वंदे भारत ट्रेन 26 सितंबर से पटना जंक्सन से शुभा 8 बजे खुलेगी और पटना साहिप मोकामा लखी सराय जसीदी जामतारा आसनसोर और दुरगापुर में रुकते वे दिन के 2.35 बजे हावडा पहुँचेगी वहीं वापसी में गारी संख्या 22347 हावडा पटना वंदे भारत ट्रेन दो पहड बाद 3.50 बजे हावडा से खुलेगी और राद 10-40 बजे वापस पटना जंक्शन पहुँचेगी प्रमंडा लस्तर पर गठित होगा दुरगटना दावा ट्रिब्यूनल आवेदन दिये जाएंगे जिसके बाद ट्रिब्यूनल के आदेश पर संबंध बीमा कंपनी मुआवजे का भकतान करेगी बता दे के जिस प्रमंदल में दुरगटना होगी वहां के संबंध ट्रिब्यूनल में सुनवाई होगी हर ट्रिब्यूनल में एक अध्यक्ष होंगे जिनकी निकती पड़िवान विभाग के अपर मुखे सचीव या प्राधान सचीव या सचीव की अध्यक्षता में गठेट स्क्रीनिंग समीती की अनुसंसा पर मुखे मंत्री के अनुमोदल से होगी पटना में कोचिंग संचाला खान सर ने अमिताब बच्चन को पढ़ाया फजक्स बच्चों को पढ़ाने के अपने अनुठे शाली के कारण पटना के खान सर आज पूरे देश भर में जाने जाते हैं बता दे कि वह बहुत जल्दी खान सर सोनी टीवी पर अमिताब बच्चन के लोग प्रिये सो कौन बनेगा करोड़ पती में बतौर गिस्ट के रूप में होट शीट पर बैठे नजर आने वाले हैं जिसमें वो अमिताब बच्चन से कहते हैं कि यह यानि की जाकिर खान सकते हैं तो यह निट्रॉन हो गए ना इन्हें प्लस से मतलब है और ना ही माइनस से और हम हो गए प्रोटॉन हम दोनों एक साथ रहते हैं नुकलियस में आप यानि के बिक भी माइनस में है क्योंकि अब हम चाहेंगे कि हम आपको खीचे और आप हमें खीचेंगे और हम दोनों दम लगाएंगे तो दोनों गोल-गोल घूमने लगेंगे खांसर के इन बातों को सुनकर अमिताब बच्चन कहते हैं कि जो आपने अभी सिखाया है उसे जिन्दगी भर नहीं भूलूँगा बिहारी बोतरे स्पेशल में आज हम बात करेंगे एएफ सलाउद्दीन एहमद के बाड़े में एएफ सलाउद्दीन एहमद का जन्म आजी के दिन 1924 में बिहार के मोतिहारी में हुआ था यही एक बांगलादेश इतिहासकार मानक्तावादी और तर्कवादी विचारक थे वराज शाही विश्यविद्याले में व्याक्याता पाठक और फिर इतिहास के प्रोफेसर थे वह जहांगीर नगर विश्यविद्याले और धाका विश्यविद्याले में इतिहास के प्रोफ युनिस्को सांस्ट्रित एक फेलो भी थे एमद सुतंत्र विश्विद्याले बांगलादेश में राश्ट्रिय संस्कृती और विडासत के प्रोफेसर के रूप में और बांगलादेश के राश्ट्रिय समाजिक विज्यान संग के अध्यक्ष और बांगलादेश के सेंगत राश्टर संग के अध्यक्ष के रूप में कारे कर चुके हैं। उन्हें एकूसे पदक बांगलादेश, साधीनोत पदक और बांगलादेश सरकार द्वारा राश्टरिये प्रोफेसर के निपतिकर सम्मानित किया गया था। तीन फ्लोर का होगा पटना मेट्रो का रुकनपूरा में भूमिगत स्टेशन। के प्रस्ताव पर जिला प्रिशासन की ओर से जमीन अधिग्रहन की प्रक्रिया की शिरवात कर दी गई है। बता दे कि मिले जानकारी के नुसार इस तीन मंजला भूमिगत स्टेशन के पहले फ्लोर पर टिकेट काउंटर का नर्मान किया जाएगा तो वही दूसरे फ्लोर पर यात्रियों के लिए अन्य सुधाई होंगी और तीसरे फ्लोर पर यात्री, पत्ना, मेट्रो, जंक्शन और दानापूर कैंट की तरफ जाने के लिए ट्रेन पकर सकेंगे। प्रदेश उपाध्यक्ष, एक्यासी प्रदेश महासचीव, जिनमें से चार महासचीव को प्रदेश मुख्याले का प्रभारी भी बनाया गया है। टीम इंडिया आज दूसरे बन्डे में सिरीज अपने नाम करने उतरेगी मैदान में। बीते 22 सितमर को भारतिय टीम की ओर से तीन मैचों की वंडे सिरीज के पहले मैच में आस्ट्रेलिया को पांच विकेट से हडाते वे सिरीज में एक शने से बहत बना ली थी। वहीं आज यानी की 24 सितमर को भारत और ऐस्ट्रेलिया के बीच सिरीज का दूसरा वंडे मुकाबला खेला जाना है। तीन मैच में आज का मैच तेम इंडिया जीतने के एरादобщy से मैदान में उतरेगी ताकी इस शीरीज को अपने नाम कर सके। आपकी जानकाली के लिए बता दे कि आज का यह मैच होल कर इस्टेरियम में दो पहर डेर वज़े से खेला जाएगा। तो दोनों टीमों के वीच अब तक को 147 वन डे मैच खेले गया है जिन में से 82 मैच टीम आस्टेरिया ने जीते हैं जबकि भारत को 55 मैचों में जीत मिली है इसके अलावा दोनों टीमों के बीच 10 मैच बे नतीजा रहे हैं आला कि हालिया फॉर्म को देखते वे भारतिये तीम का पल्राभारी लग रहा है ऐसे में आज का यह मैच पेहधी रुमान चक होने वाला है मारत के तिहास में आज की तारीक है कहीं कार्णो से दच इस इंडिया कंपनी को 1726 में मंबई, कलकत्ता और मदरास में नगर निगम और महापौर अधालतों को बनाने के लिए अधिकरित किया गया खल सेनाध्यक्ष जनरल दीपक कुमा ने 2008 को एक समारू में प्रादेशिक सेना में लेटिनेंट करनल की मानद पद्वी प्रदान की मदरास उचनेयाल ने 2008 को राजीव गांधी हत्यकांड में नलिनी और दो अन्य दोशियों की समय पुर्वरीहाई संबंधी याचिका खाड़िच की देश के पहले चंद्रयान एक ने 2009 में चांद की सतपर पानी खोज निकाला उर्दु के शायर अकलाक मुहमद खान सरयार को चोवालिसवे तिथा मल्यालम के कवी और सहेतिकार ओ एनवी कुरूब को तिरालिसवे ग्यानपीर पुरुसकार से सम्मानत करनी की घोशना 2010 में की गई भारती अंतरिक्ष अनुसंधां संगठन के उपगढ़ मंगल यान ने 2014 में मंगल ग्रह की कक्षा में सफलता पुर्वक प्रवेश किया हिंदी खड़ी बोली और भारती इंदु युक के उन्नायक प्रताप नारायन मिश्र का जिन्मठा 156 में हुआ भारती चिकसा सास्त्र के वैग्यानिक आतोर सिंग पैटल का जर्म 1945 में हुआ भारत की प्रसिद मैला तेराक आरती साह का जर्म 1964 में हुआ भोतुड़व प्रसिद भारती क्रिकेटर खिलारी मोहंदर अमरनात का जर्म 1950 में हुआ वायलकर में आज हम बात करेंगे PM किसान ट्रैक्टर योजना के बारे में सोसल मीडिया पर कहीं सूचना वारल होती है लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है इसी करी में आज हम बात करेंगे PM किसान ट्रैक्टर योजना के बारे में और इस पर भरोसा नहीं किया जाना चाहिए अग्रिकल्चर इंडिया ऐसी कोई योजना नहीं चला रही स्मार्टफोन में से गलती से डिलीट हुई फोटो ऐसे पाएं वापस जो फोन से डिलीट हो जाती है ऐसे में अगर आप अपने फोन से डाटा को डिलीट भी कर देते हैं तो भी उसे 30 दिनों सक्रेकवर कर सकते हैं इसके रावा आप सबसे पहले फोन में मौझूद गैलरी अपर जाएं फिर यहां नीचे की तरफ जाएं फिर नीचे की तरफ आये ओर डिसंटल से डिलेटेड विकल पर टैप करें यहां से उब सब वीडियो और फोटोस को आप डिकवर करना चाहते हैं जो आप रिट्रीव करना चाहते हैं रिकवर होने के बाद फोटो वीडियो अपनी पहले वाली लोकेशन पर आ जाएंगे इसके अलावा आप गूगल फोटो से भी अपने डिलीट हुए फोटो या वीडियो को वापस पास सकते हैं इसके लिए आपको गूगल एप पर जाना होगा फिट्रैस फोल्डर में जाना होता है गूगल फोटोस के इस फोल्डर में 60 दिनों तक डिलेटेड आइटम सेव रहते हैं हम प्रते दिन आपसे पाँच ऐसे जरूरी सवाल और उसुजरे जवाब बताएंगे जो की BPSC, विहार पुलिस, दरोगा समीत, SFC जैसे अने प्रतियों की परिक्षाँ में काम आएंगे सवाल इतिहास, विहार स्पीश, विज्ञान, करिंट अफियर्स और भुगोल से रहेंगे हमारा पहला सवाल है, हाली में किस परालंपिक एथलेट ने वर्ल्ड ड्वार्ग गेम सो हजार तैस में गोल्ड मेडल जीता है इसका सहुतर है ओप्शन सी मार्क धमोई अगला सवाल, हाली में किस अंतराश्चे कमपनी ने आगामी ICC विश्यकप 2023 के लिए टीम इंडिया की जर्सी तैयार की है ओप्शन E आदिदास, ओप्शन B पूमा, ओप्शन C सैंसंग, ओप्शन D नाइक इसका सहुतर है ओप्शन E आदिदास अगला सवाल, बिहार विक्रमसला गंगा डॉल्फिन अभ्यार ने कहां अस्तित है ओप्शन E भागलपुर, ओप्शन B नालंदा, ओप्शन C गया, ओप्शन D कटिहार इसका सहुतर है ओप्शन E भागलपुर अगला सवाल, कौन सा शहर विहार के सबसे पुर्वी भाग में इस्तित है Option A. भागलपुर, Option B. पटना, Option C. कटिहार, Option D. पुर्णिया इसका सही उत्तर है Option C. कटिहार अगला सवार बार सूपर थर्मल पावर स्टीशन कस जिले में स्थित है? Option A. पटना, Option B. बेगुसराई, Option C. औरंगाबाद, Option D. रोतास इसका सही उत्तर है Option E. पटना बीदे दिन हमारी तरह पूछे का सवाल का आप लोगों में सी बहुत लोगों ने इपना जवाब हमें हमारी कॉमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है जिन्होंनी हमारी तरह पूछे का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, राजकिसोर महतो, गोनर सर्मा, मुहमद जुबेर आलम, नुनोगोलो कुमार, राजूर, सैलजा कुश्वाह, नकिल कुमार भारती, विश्नुदेव, अकांचा राज, मुहमद सकीर हुसेर, मुहमद फहीम, प्रियाग सिंग, मुकेश, रान करने में सफल हो पाएगी या नहीं, अपना जवाब हमें मारी कॉमेंट सक्सर में लिखकर जरूर बताएं, आज के लिए इतना ही, बिहार के तमाम खबरों के साथ, बने रहने के लिए देखते रहें, बिहारी नियूस, और साथ ही, अगर आप यूटूब से देख रहां, जान को सब्सक्राइब करना, और अगर आप फेस्बुक से देख रहें, तो पेस को फॉलो करना ना भूले, थन्यवाद।